हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में आज सुबह सुबह क्या सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए, और साथ ही साथ आपकी एनर्जी को भी चेक करने वाले हैं। तो आज हम सबसे पहले आपकी एनर्जी को चेक करेंगे, देखेंगे कि आप क्या सोच रहे थे, आप क्या फील कर रहे थे, उसके बाद हम आपके पार्टनर की एनर्जी को चेक करेंगे। ठीक है, तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं और आप हैं आज सुबह सुबह किस एनर्जी में रहे और क्या-क्या सोच रहे थे एक दूसरे के बारे में। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ मेरे दूसरे चैनल पे रूही टैरो वर्ल्ड पे आपको रोज़ सुबह आपके पार्टनर की एनर्जी देखने को मिलती है, तो आप उसे भी ज़रूर देखिए, क्योंकि वो वीडियो 9 बजे से 9:30 के बीच में आती है, जिससे आप सुबह-सुबह की जो एनर्जी है वो आप अपने पार्टनर की देख पाएंगे। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay, guide करें। सो जस्ट अ मिनट, मैं आपके लिए पहले कार्ड्स निकालूंगी। आप अपने आप के ऊपर फोकस करो, पहले फोकस कीजिए आप। चैरियट की एनर्जी, ओके, काफ़ी अच्छी एनर्जी आई है यहाँ पे, चैरियट की एनर्जी। हम्म, सो कुछ अलग सा फील हो रहा है ना आपको आज, ऐसा मुझे लग रहा है, कुछ अलग सी फीलिंग्स हैं, कुछ अलग सा इमोशंस हैं आज। चलिए कुछ कार्ड्स निकालते हैं और page of pentacles, okay, six of swords, okay, three of wands, okay, the magician, okay, bottom of the deck है यहाँ पे, three of cups, three of cups का कार्ड है bottom of the deck. Okay, very nice. मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में, देखिए आपके जो पार्टनर हैं, मुझे यहाँ पे ऐसी फीलिंग को आ, आप अपने पार्टनर के लिए जो फीलिंग जनरेट कर रहे हो उसकी हम बात करते हैं। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि देखिए, आप अपने पार्टनर के साथ बहुत ही ज़्यादा हैप्पीली रहना चाह रहे हो। आज सुबह सुबह मैं देख पा रही हूँ कि आज आप अपने पार्टनर का काफ़ी वेट कर रहे थे। ऐसा लग रहा था कि अब आपकी पार्टनर अगर अभी तक नहीं आए, अब नहीं आए वो, तो आपको ही कोई ना कोई एक्शन, कोई ना कोई डिसीज़न अपनी तरफ से लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसी एनर्जी है जिसको लेकर के आपके पार्टनर आपके तरफ बढ़ना चाहे या ना चाहे, लेकिन आप बढ़ना चाहते हो। आपके अंदर बेचैनी हो रही है कि क्यों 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 वो मुझसे दूर है इतना। आप अपने अंदर इस बेचैनी को संभाल नहीं पा रहे हो क्योंकि आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हो अपने पार्टनर के एक्शन का, उनके डिसीज़न का। आपको आपके पार्टनर ने बहुत तकलीफ़ दिया है, उन तकलीफ़ों को भी आपने बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल किया है। आपने बहुत अच्छे तरीके से हैंडल भी किया है और आपने बहुत अच्छे तरीके से देखा भी है, फील भी किया है। आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो सकते हो अपने पार्टनर से। और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर ने आपके साथ गेम खेला है, ऐसा आपको फील होता है। आपको लगता है कि आपके पार्टनर ने कभी आपको मैच्योर हो करके आपके साथ कुछ ऐसा नहीं किया जैसे कि कोई कमिटमेंट नहीं दी या आपके साथ कोई बर्ताव ऐसा नहीं किया जो कि एक मैच्योर पर्सन करता है। तो कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच में एज गैप भी हो सकता है और लॉन्ग डिस्टेंस भी हो सकता है। सोशल मीडिया का भी यहाँ पे अहम रोल हो सकता है। सोशल मीडिया यहाँ पे आप लोगों के बीच में है और कहीं ना कहीं आप दोनों ज़्यादातर सोशल मीडिया के थ्रू ही बात करते होंगे। ओके, सो यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी हो गई हैं जिसे कह सकते हैं कि आपने अपनी हीलिंग करी है, आपने पहले अपनी हीलिंग करी है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपकी हीलिंग क्लियरली दिखाई दे रही है कि यस, आपने जी तोड़ मेहनत करी है अपने आप को हील करने के लिए। हालांकि पहले उतने स्ट्रॉन्ग नहीं हो, स्ट्रॉन्ग नहीं थे, लेकिन अभी अभी मुझे दिख रहा है कि आप अपने आप को मेंटली, फिजिकली, इमोशनली बहुत स्ट्रॉन्ग बना चुके हो। यानी कि आपके अंदर बहुत बदलाव आ गया है। आपने अपने आप की हीलिंग इतनी अच्छी करी है, अपने ऑरा को क्लीन किया है, अपने हार्ट चक्रा को जो है ओपन किया है आपने। मुझे दिखता है कि आपने इंतज़ार काफ़ी किया है अपने पार्टनर का और अभी भी इंतज़ार में ही हो। कहीं ना कहीं आपका दिल मान नहीं रहा है किसी और को एक्सेप्ट करने के लिए। आप अभी भी उसी पर्सन की राह देख रहे हो, उसी पर्सन के इंतज़ार में हो और उसी पर्सन से आगे का फ्यूचर भी देखते हो आप। देखो, मुझे क्लियर दिख रहा है कि ये जो पर्सन है, हो सकता है या कि आपके फ्रेंड सर्कल से होंगे या आप दोनों काफ़ी अच्छे पहले फ्रेंड्स होंगे, फिर बाद में आप लोगों के बीच में ऐसी रिलेशन बना, ठीक है। या आप लोगों के बीच में कोई एक पर्सन मीडिएटर हो सकता है, क्योंकि मुझे दिखता है कि इस रिलेशनशिप में कोई तीसरा पर्सन भी अवेलेबल है जो कि एज अ फ्रेंड हो या फिर कुछ और हो, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप इस रिश्ते के लिए काफ़ी मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हो, काफ़ी प्रार्थनाएं कर रहे हो, काफ़ी हीलिंग कर रहे हो, हीलिंग में एकदम से डूबे हुए हो। ऐसा लग रहा है जैसे कि आपको अपने पार्टनर को कैसे भी कैसे भी अपने करीब लेके आना है। आपका यही एक तरीके से गोल बन चुका है कि आपको शाम दाम दंड भेद जो भी है, जैसा भी है, आपको एक्सेप्ट करना है। वो सारी चीज़ें करके आपके पार्टनर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है। आपके पार्टनर आपकी तरफ आ जाए, बस आप यही चाहते हो, बाकी आपको कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस, आप अपने पार्टनर को करीब लाने की एनर्जी में आ रहे हो। एकदम से आना ज़रूरी है। यहाँ पे बात करने की चाहत बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत क्रेविंग हो रही है आपके अंदर। यहाँ पे दिख रहा है कि आप एक्शन डिसीज़न लेने चाहते हो, उनसे मिलना चाहते हो, पुरानी बातें जो है ना, पुरानी बातें कहीं ना कहीं दफन कर देना चाहते हो और फिर से यहाँ पे आप इंतज़ार में हो, इंतज़ार करते हुए अपने पर्सन के लिए मैनिफेस्टेशन करते हुए मुझे क्लियरली नज़र आ रहे हो। ऐसा मुझे क्लियरली नज़र आ रहा है कि आप सोच तो रहे हो यही कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ में आ जाए, आपके पार्टनर आपके साथ आ जाए और आपको क्या चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं चैरियट की एनर्जी क्यों है आपकी एनर्जी में, मेरे व्यूवर्स की एनर्जी में चैरियट की एनर्जी क्यों है, गाइड करें एंजल्स। ओके, यहाँ पे टू कार्ड्स निकले हैं, queen of swords and four of swords. देखो आपने बहुत कुछ झेला है, है ना। यहाँ पे दिख रहा है कि आपने झेला बहुत कुछ है अपने पार्टनर की वजह से। यहाँ पे दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा डाउट्स को लेकर के सोच रहे हो। हो सकता है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में स्पेशली इनकी मदर काफ़ी इन्वॉल्व होंगी और उनके रूड बिहेवियर के कारण से आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा बदल गए होंगे, ऐसा आप फील कर रहे हो। देखो ये पर्सन को ना काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट किया गया है, या कहें तो इस पर्सन को इनकी एक होता नहीं जैसे कि खुशियों से, या फिर कहें तो इनको एकदम से स्ट्रिक्टली मना किया गया है कि आपसे बात ना करें, आपसे कांटेक्ट ना करें, और आप इसी बीच जो है सोच रहे हो, फील कर रहे हो कि ऐसे कैसे हो गया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। कहीं ना कहीं कुछ डाउट्स हैं, आप कई रातों से सो नहीं पा रहे हो अच्छे तरीके से, आपके दिल में जो दर्द है, जो तकलीफ़ है, वो आप बयां भी नहीं कर पा रहे हो किसी से, है ना। आपके अंदर जो भी है, जैसा भी है, कहीं ना कहीं वो चल रहा है, चल रहा है, और रात में जो भी आप सोच के सोते हो वो कहीं ना कहीं कुछ टाइम के बाद हो ही जाता है। तो वही है कि आप जाने अनजाने में उन सारी चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपनी वाइब्रेशन को यूनिवर्स को भेज रहे हो, और यूनिवर्स क्या करती है, आपकी वाइब्रेशन को कैच करती है और वही आपको देती है। इसलिए हमें निगेटिव थॉट्स को नहीं रखना चाहिए अपने दिल दिमाग में, क्योंकि यूनिवर्स हमें उसे देने लगती है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे कुछ इसी प्रकार की एनर्जी दिखाई दे रही है, यही एनर्जी दिखाई दे रही है।
पेज ऑफ पेंटिकल्स के साथ आया है पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड। यस, पैशन काफ़ी फील हो रहा है आपको, अपने पार्टनर के लिए काफ़ी पैशनेट हो, काफ़ी ज़्यादा। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपको अपने पार्टनर से प्यार तो है, ये पर्सन से आप ऐसा चाहते हो कि इस पर्सन के साथ आपका रिलेशनशिप भी बने, आपका रिलेशनशिप इतना ज़्यादा अच्छा हो जाए, इतना बेहतरीन हो जाए कि आप अपने रिलेशनशिप को छोड़ के कहीं भी ना जाओ या आपके पार्टनर आप में इंटरेस्ट लेने लगे। आप कुछ ऐसा चाहते हो, ऐसा कुछ करना चाहते हो, उनका ध्यान आकर्षित करना चाहते हो। ऐसा भी मुझे दिख रहा है कि बहुत सारे लोग अपने पार्टनर के मैसेज का इंतज़ार भी कर रहे हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर का कोई मैसेज नहीं आ रहा है, कोई कॉल नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से आप टेंशन में आ गए हो। ऐसा दिख रहा है जैसे कि मैसेज कॉल ना आने की वजह से आपके अंदर कहीं ना कहीं वो तकलीफ़, वो दर्द, वो पेन फील हो रहा है और आप उससे बाहर ही नहीं निकल पा रहे हो। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस, आपको कुछ करना चाहिए, आपको कुछ लाइफ में आगे करना चाहिए, लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। आपकी लाइफ में कुछ करने से, कुछ आगे बढ़ने से ही कुछ होगा, है ना। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आप काफ़ी ज़्यादा पैशनेट हो अपने पार्टनर के लिए, ठीक है। अपने पार्टनर की आवाज़ सुनने को काफ़ी बेचैन भी हो रहे हो आप। ओके, सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्यों है, गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें। एस ऑफ वॉन्ड्स, एक नई शुरुआत है ना आपको करनी है, एक बहुत ही खूबसूरत सी नई शुरुआत। ऐसा दिखता है जैसे कि काफ़ी बर्दाश्त कर लिया आपने, काफ़ी टाइम गुजार लिया आपने, अब जो है एक नई शुरुआत, एकदम से चैरियट की एनर्जी से एकदम से एक नया डायरेक्शन, एक नई शुरुआत अपनी ज़िंदगी में आप करना चाहते हो। आप नहीं चाहते हो कि निगेटिविटी के समंदर में आप वहाँ पे जाओ, डुबकी लगाओ, ऐसा कुछ नहीं चाहते हो। आपको पॉजिटिविटी चाहिए, आपको पॉजिटिव रिलेशन चाहिए, आपको पॉजिटिविटी में न, जो है कन्वर्ट होना है, अपने थॉट्स को, अपनी एनर्जी को पूरी तरीके से पॉजिटिव करना है। मुझे ख़ास तौर से ऐसा फील हो रहा है ना कि आपके अंदर जो ये बदलाव आया है, कहीं ना कहीं आप उससे अच्छा महसूस कर रहे हो। ऐसा लगता है जैसे कि आपकी ज़िंदगी काफ़ी कुछ चेंज होने वाली है, आपको फील हो रहा है। चाहे एंजल्स आपकी हेल्प कर रही हो, चाहे आपके एंसेस्टर्स हेल्प कर रहे हो, बट आपको फील काफ़ी अच्छा हो रहा है कि मैं कुछ कर लूँगी या कर लूँगा, है ना। अगेन पेज ऑफ कप्स का कार्ड आया है, तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि इंतज़ार, इंतज़ार सिर्फ इसी चीज़ के लिए हो रहा है।
आपको फील हो रहा है कि आपके पार्टनर अब आएंगे तो आपको कमिटमेंट देंगे, क्योंकि उन्होंने हो सकता है कि कुछ टाइम मांगा होगा, है ना, और अब जो है वो टाइम पूरा हुआ, तो अब दिख रहा है कि अब आपको लग रहा है कि ये पर्सन आपको तो कमिटमेंट देंगे ही देंगे, आपके साथ आएंगे ही आएंगे, आपसे दूर कहाँ जाएंगे। तो मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, ठीक है, मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस आप जो है ना आपके पार्टनर जो है काफ़ी अच्छी सी एनर्जी में है, ठीक है। यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर आपको छोड़ करके, आपको एक तरीके से आपके साथ ब्रेकअप करके कहीं ना कहीं ये पर्सन गए तो हैं, लेकिन अभी भी आप इंतज़ार में हो, ये पर्सन आएंगे आपकी लाइफ में तो आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा बदलेगी। Okay, five of swords and magician की एनर्जी। देखो टेंशन में काफ़ी रहते हो आप, टेंशन काफ़ी फील होता है आपको, आपको आपका दिल, ओ माय गॉड, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हो, स्ट्रेसफुल एनर्जी है, स्ट्रेस मत लो इतना ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हो और इसी के कारण से मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है आपको, ठीक है। तो स्ट्रेस बिल्कुल भी मत लो, स्ट्रेस वाली एनर्जी में बिल्कुल भी मत रहो, आप अपने आप को हील करो। सबसे पहले हीलिंग काफ़ी ज़रूरी है और बहुत सारे लोगों ने की भी है जिसका रिज़ल्ट उनको मिल रहा होगा, ठीक है। मुझे ऐसा, उम, ऐसा दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो रिलेशन है ना, काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग सा रिलेशन है, जिसको मैं देख पा रही हूँ कि आप भुला नहीं पा रहे हो। फाइव ऑफ सॉर्ड्स की energy, tension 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 हो रही है, स्ट्रेस फील हो रहा है, आप कभी-कभी फील कर रहे हो कि मैं इस रिलेशनशिप को छोड़ ही देती हूँ, आगे बढ़ जाती हूँ मैं अपने आप में, अपनी लाइफ में, लेकिन आपको वहाँ से भी कुछ आंसर नहीं मिल रहा है, ठीक है। सो कुल मिलाकर के देखा जाए तो आप ये सारी फीलिंग्स फील कर रहे हो। चलिए देखते हैं अब आपके पार्टनर के लिए कार्ड्स निकालते हैं, आपके पार्टनर आज सुबह सुबह क्या सोच रहे थे, गाइड करें। आपके बॉटम ऑफ द डेक में थ्री ऑफ कप्स का कार्ड आया था और इनका first card three of cups, एकदम से स्पेशल तो है, कुछ तो स्पेशल है आप दोनों का। यहाँ पे टू कार्ड्स हैं, थ्री कार्ड्स हैं। यहाँ है हायरोफेंट की energy, okay, ten of swords की एनर्जी है, यहाँ पे है nine knight of swords, okay, the empress, okay, ठीक है। Bottom of the deck strength का कार्ड है।
काफ़ी कंट्रोलिंग एनर्जी है आपके पार्टनर के अंदर, काफ़ी ज़्यादा। ये पर्सन ज़िद्दी भी किस्म के इंसान हो सकते हैं, काफ़ी ज़िद्दी हो सकते हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है कि यस, आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशनशिप है, देखिए एकदम से मुझे दिखता है ये जो पर्सन है, देखिए शादी को लेकर के, फीलिंग्स को लेकर, इमोशंस को लेकर के कहीं ना कहीं एक तरीके का मैं देख पा रही हूँ कि आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स और जो चीज़ें हो रही हैं, कहीं ना कहीं ये ख़त्म करने के बारे में आपके पार्टनर सोचते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर तो आपके साथ एक बहुत ही प्यारा सा रिलेशन बनाने के बारे में आज सुबह सुबह सोच रहे थे। देखिए यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर टेन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी को फील कर रहे हैं, यानी कि ये पर्सन को या तो धोखा दिया है किसी ने, या इस रिलेशनशिप में जो जो चल रहा है उसको सोच सोच करके ये पर्सन बहुत डिप्रेशन में जाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। ऐसा दिख रहा है कि शादी की बात भी हो सकती है आप दोनों के बीच में, शादी की कमिटमेंट को लेकर के, या अगर शादी हो गई है तो भी आप दोनों के बीच में वही सारी बातें, वही सारी चीज़ें चल रही हैं कि क्यों हो रहा है ये मेरे साथ, ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर काफ़ी डिप्रेशन में आते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे। ओके, और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि कुछ बातें हैं जो कि आपके पार्टनर भूल जाना चाह रहे हैं, ठीक है। कोई ऐसी कड़वी बात है, कोई ऐसी कड़वी याद है जो कि आपके पार्टनर भूल जाना चाहते हैं, उसको याद नहीं करना चाहते हैं। तो ये दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर की एनर्जी भी क्लियर दिख रही है कि यस, ऐसा तो नहीं होना चाहिए या ऐसा तो नहीं करना चाहिए। देखिए आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो रिलेशनशिप है बहुत ही बेहतरीन सा है, बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप है। लेकिन साथ ही साथ मुझे ये भी दिख रहा है कि ये जो पर्सन है गुस्से में आपके लिए कोई एक्शन ले लेते हैं, कोई डिसीज़न ले लेते हैं, जैसे कि ये पर्सन कड़वे वर्ड्स भी बोल देते होंगे। और यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नेचर के हैं, अचानक से कुछ कर जाते हैं, अचानक से आपको बोलेंगे कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना है, अचानक से तुम्हारे साथ मुझे एकदम ब्रेकअप करना है, मैं तुम्हारा शक्ल नहीं देखना चाहता, ठीक है। और अचानक से फिर इनके ऊपर इतना प्यार आता है, इनको इतना प्यार आता है कि आप इनके बदलते हुए रूप को नहीं समझ पाते हो, क्योंकि यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपकी एनर्जी ही ऐसी है कि आपके पार्टनर आपसे दूर नहीं जा सकते हैं, चाह कर के भी दूर कैसे जाएं, चाह के भी दूर ये पर्सन नहीं जा सकते हैं। इनकी एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है, ये पर्सन क्लियर वे में दिखाई दे रहे हैं कि ये कर क्या रहे हैं, ये हो क्या रहा है, ऐसे कैसे हो रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, क्या हो गया है ये, ठीक है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में मुझे काफ़ी अलग सी एनर्जी क्लियरली दिखाई दे रही है। ओके, ठीक है, ओके। सो मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि देखिए आपके और आपके पार्टनर का जो रिलेशन है ना, काफ़ी एक अलग सा रिलेशन है, काफ़ी एक अलग सा ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर एक सोल कनेक्शन तो फील करते ही करते हैं, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन है ही है, लेकिन आपके पार्टनर को ऐसा फील होता है कि यस आप बहुत मैच्योर पर्सन हो, बहुत अच्छे पर्सन हो, आप ऐसे पर्सन हो कि आप इनको जो है संभाल लोगे। ऐसा दिखता है कि बहुत ही फ्रेंडली नेचर के हो सकते हैं आपके पार्टनर, बहुत ही फ्रेंडली रहना पसंद करते होंगे। आपको कई बार कहते होंगे कि हम एज अ लवर कम लेकिन फ्रेंड्स ज़्यादा हैं, या फिर आपके पार्टनर ने आफ्टर ब्रेकअप ये भी कहा होगा कुछ लोगों को कि यस अब हम उस तरीके के रिलेशनशिप में तो नहीं रहेंगे बट एज अ फ्रेंड हम लोग रहेंगे, ठीक है। लेकिन इस पर्सन का ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है, ये पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं, शादी करके आपको अपनी वाइफ या अपना हस्बैंड बनाना चाहते हैं। मुझे क्लियर दिख रहा है कि यस यस ऐसी ही एनर्जी है और यही एनर्जी है, क्योंकि यहाँ पे आपके तरफ जो हो रहा है अट्रैक्शन फील, ये पर्सन भुला नहीं पा रहे हैं, उसको इग्नोर नहीं कर पा रहे हैं। कंट्रोल कैसे करें ये पर्सन, क्योंकि आप हो ही ऐसे कि इस पर्सन को अपने तरफ अट्रैक्ट कर ले रहे हो। <clears throat> ठीक है, ये पर्सन तो उस चीज़ को भुला ही नहीं पाएंगे, उस चीज़ को इग्नोर ही नहीं कर पाएंगे जिस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। ओके, चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि और क्या फीलिंग्स है आपके पार्टनर की। Okay, so three of cups के कार्ड से क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूवर्स के पार्टनर, गाइड करें एंजल्स। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी से क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूवर्स के partner. Okay, the lovers. So अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए फटाफट। गाइड करें angels. King of cups, okay, ten of swords के साथ आया है six of swords, okay, knight of swords के साथ गाइड करें क्या है, eight of swords, okay, the empress की energy, three of cups, bottom of the deck यहाँ पे है नाइन ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है, बॉटम ऑफ द डेक। मैंने कहा ना आपकी एनर्जी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी हाई लेवल की एनर्जी है। यस, आपके पार्टनर मुझे क्लियरली दिखाई दे रहे हैं कि ये पर्सन को महसूस हो रहा है कि यस, आपके साथ जितना ये पर्सन खुश रहते हैं, आपसे जितना ये पर्सन प्यार करते हैं, उतना शायद इस पर्सन को किसी से प्यार नहीं है। ये पर्सन बहुत दिल से आपको चाहते हैं, बहुत दिल से आपको अपनाना चाहते हैं, बहुत ही दिल से आपके लिए फील करते हैं। देखिए, ये पर्सन के अंदर दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा चाहत मुझे नज़र आ रही है। ऐसा दिखता है जैसे कि आपके साथ जो रिलेशनशिप है ना, ये काफ़ी स्ट्रांग बनाना इस पर्सन की चाहत तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ ऐसा लगता है जैसे कि आपके साथ इस पर्सन को खुशियाँ बहुत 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 मिलती हैं और ये पर्सन उन खुशियों को छोड़ करके इस रिलेशनशिप में आने को यहाँ पे रेडी हैं। मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन को ना अपने फैमिली में किसी ऐसे पर्सन को मनाना है, किसी ऐसे पर्सन को राज़ी करना है जो कि इस रिलेशनशिप के लिए शायद राज़ी नहीं हो रहा है, जिसमें इनके फादर की खास इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ बहुत ही प्यारा सा रिलेशन बनाना तो चाहते हैं, ये पर्सन करेंगे भी, लेकिन सबकी मर्ज़ी से। एक ट्रेडिशनल शादी करनी है आपके पार्टनर को, है ना, या कहें तो आपके साथ सबकी मर्ज़ी से रहना है। यानी कि अगर अगर कुछ लोग खिलाफ हैं आपके, तो उनको अपने फेवर में लाना आपके पार्टनर की एनर्जी में आता हुआ दिख रहा है। काफ़ी स्ट्रेसफुल एनर्जी इसलिए भी दिखाई दे रही है क्योंकि आपके पार्टनर को समझ में आ रहा है कि ये बदल नहीं रहा है, कुछ कुछ भी बदलाव नहीं आ रहा है, तो इनको लग रहा है कि अपनी हीलिंग करनी होगी। आपके पार्टनर अपनी हीलिंग भी कर रहे हैं, कहीं कहीं ये पर्सन आपसे मिलने की चाहत भी रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन अपने आप को थोड़ा सा बदल के आपके सामने लाना चाहते हैं, आपके सामने जो है एक तरीके का ऐसा रिलेशन रखना चाहते हैं, ऐसा प्रपोज़ल रखना चाहते हैं जिसे शायद आप भी, है ना, आप भी नहीं फील कर पाएँ या आप भी जो है नहीं देख पाए हैं। ठीक है, तो मुझे ख़ास तौर से ऐसा दिख रहा है कि यस, आपके रिलेशनशिप में कुछ तो ऐसा होना चाहिए, कुछ तो ऐसी एनर्जी होनी चाहिए जो कि आपके पार्टनर को आपके तरफ अट्रैक्ट करे। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से ऐसी एनर्जी फील हो रही है कि यस यस आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशन है ये काफ़ी ज़्यादा, है ना, हीलिंग प्रोसेस में है। यानी कि आप दोनों के रिलेशनशिप में जो ब्लॉकेजेस आए हैं, है ना, उन ब्लॉकेजेस को आपके जो पार्टनर हैं वो ख़त्म कर देना चाहते हैं, एकदम से टोटली ख़त्म। ठीक है, तो यहाँ पे दिख रहा है कि यस, ये पर्सन को एहसास ज़रूर है कि आप बहुत तकलीफ़ में हो, बहुत दर्द में हो, आपको ये पर्सन कैसे समझाए अपने दिल की बातें, अपने दिल की फीलिंग्स कैसे ये पर्सन बताए। तो यस, ये पर्सन को फील हो रहा है, ये पर्सन को लग रहा है कि ये पर्सन को थोड़ा बहुत तो चेंज करना ही होगा अपनी लाइफ में। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि अगेन यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स का कार्ड आया है। आपके साथ जो खुशी मिलती है आपके पार्टनर को, वो खुशी कहीं जन्नत के समान मुझे फील होती हुई दिखाई दे रही है।
आपके पार्टनर को फील होता है कि यस, आपके साथ जो कनेक्शन है ये बहुत ही ज़्यादा प्योर है और बहुत ही प्यारा कनेक्शन मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस, रिलेशनशिप जो है ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग वाइब है इसकी, काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो कह सकते हैं ना कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सा इसका नेचर दिखाई दे रहा है, ठीक है। मुझे ख़ास तौर से दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो प्यार है, जो मोहब्बत है ना, आप दोनों के बीच में वो कंटिन्यू होता हुआ मुझे क्लियरली नज़र आ रहा है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा इस रिलेशनशिप के लिए। ओके, गाइड करें एंजल्स, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा गाइड करें। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। Okay, three of coins, strength. Okay, चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं। सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? Nine of wands, okay, eight of swords के साथ आया है यहाँ पे डेथ का कार्ड। सॉरी, <laughs> यहाँ पे मैं एक्शन के लिए देख रही हूँ कार्ड्स, ठीक है, लेकिन इसके साथ ही किंग ऑफ कॉइन्स का कार्ड है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ना the emperor की एनर्जी है, ओके। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है जैसे कि आपके रिलेशनशिप में, ठीक है, थर्ड पार्टी जो भी है आपके पार्टनर को निगेटिव कर रही है, क्योंकि ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं, इनके साथ आपका रिलेशन स्ट्रांग है, लेकिन थर्ड पार्टी इस रिलेशनशिप में काफ़ी क्या कर रही है, दबाव डाल रही है, या कहें तो निगेटिव एनर्जी दे रही है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर एक्शन लेने में काफ़ी टाइम लगा रहे हैं, जिसकी वजह से आपके पार्टनर को लग रहा है कि यार इस रिलेशनशिप में तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत एफर्ट डालना पड़ेगा, बहुत कुछ करना पड़ेगा, कैसे होगा, कैसे होगी चीज़ें, लाइफ सेटल तो होगी ना, है ना। ऐसा ये पर्सन की एनर्जी मुझे फील हो रही है।
ऐसा दिखता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एक जैसे होता ना कि कंट्रोलिंग है ना। आपके पार्टनर जब भी अपना ए, एक अगला कदम बढ़ाते हैं तभी जो है ये पर्सन अपने जो जो एनर्जी है ना उसको ये पर्सन कंट्रोल कर लेते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा अपने सर्कल से डरते हैं या कहे तो सोसाइटी से डरते हैं ये पर्सन, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये पर्सन की एनर्जी बता रही है कि ये पर्सन डरते डरते फूक फूक के कदम जो है ये पर्सन आपके सामने रखते हैं, आपके लिए रखते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस, ये पर्सन को ना कहीं ना कहीं अपनी सोसाइटी का काफ़ी ज़्यादा डर रहता है, कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है इस सेपरेशन को ख़त्म दिल से करना चाहते हैं, दिल से ख़त्म करके, है ना, आ, आपके तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि दिल से ये जो पर्सन है रिलेशनशिप को ख़त्म करना चाहते हैं, रिलेशनशिप को ख़त्म करके आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। एनर्जी काफ़ी अच्छी आई है कि यस, ये पर्सन का मन काफ़ी ज़्यादा है आपके तरफ एक्शन लेने का, डिसीज़न लेने का, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से नज़र आ रहा है कि यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी अलग सी एनर्जी को फील कर रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके पार्टनर को आप में थोड़ा सा एक जैसे होता है ना कि जैसे कि दिखा रहे हैं कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तुम आओ नहीं आओ या फिर कैसे करो कैसे नहीं करो, थोड़ा सा ये पर्सन की एनर्जी मुझे फील हो रही है, ठीक है। ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियर दिखाई दे रही है कि ये पर्सन जो है ना आपको लेकर के, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के थोड़ा सा ये पर्सन एक्शन लेने में थोड़ा सा वक्त लेंगे, क्योंकि यहाँ पे इनको सारी चीज़ें देखनी है, अपनी सोसाइटी देखना है, अपने लोग देखने हैं, इनको जो भी सोसाइटी का डर है उससे जो है ये पर्सन डरते हुए ख़ास तौर से मुझे नज़र आ रहे हैं। तो यस, ये पर्सन को जो है ना आपसे बहुत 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 प्रेम है और बहुत ही प्रेम होने के साथ साथ ये पर्सन थोड़ा सा आ, सारी चीज़ें सोच करके फील करके तब जो है ये पर्सन एक्शन लेने के बारे में सोचेंगे, ठीक है। टाइम पीरियड यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है कि मैं आपको बताऊँ, लेकिन यहाँ पे ये दिख रहा है कि थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। न्यू बिगनिंग करने का हाई चांस है, लेकिन यहाँ पे इतनी जल्दी नहीं, ठीक है। ओके, गाइड करें एंजल्स यूनिवर्स, ओके गाइड करें, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए कार्ड निकाला है मैंने कि आपको क्या करना चाहिए, आपके लिए एज अ गाइडेंस क्या है कार्ड। तो तीन कार्ड निकल के आए हैं, सेवन ऑफ वॉन्ड्स, यहाँ पे है ten of pentacles, wow, four of wands, clear, wow क्या बात है, ठीक है।
The world की एनर्जी है एंड यहाँ पे है टू ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी, ठीक है। बॉटम ऑफ the deck है यहाँ पे the chariot की एनर्जी। बहुत ही प्यारा कार्ड आया है यहाँ पे। ऐसा दिख रहा है कि देखो आपको संभालना होगा, आपकी लाइफ में खुशियाँ तो आ रही हैं आपकी, लेकिन आपको खुद को संभालना होगा, क्योंकि टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी में आप हो तो यहाँ पे आपको अपने आप को संभालना ही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो दिख रहा है कि आपके पार्टनर का कोई एक्शन डिसीज़न नज़र नहीं आ रहा है आपको, तो आप मायूस हो रहे हो। तो प्लीज़ ऐसा मत करो, मायूस मत रहो। आपका जो है ये एक तरीके से कर्मा चल रहा था, जो कि कर्मा अब रिलीज़ हो रहा है, ठीक है। आपकी लाइफ में जो इतनी प्रॉब्लम्स आ रही थी, उन प्रॉब्लम्स का सामना करने के लिए आप तैयार थे और आपको ऐसे ही तैयार रहना है। आपको स्ट्रेंथ रखनी है, अपने अंदर पावर रखनी है। जो भी चीज़ें होंगी, जैसी भी होंगी, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथफुल पावरफुल एनर्जी के साथ आपको उनसे डील करना है, ठीक है। मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपको अपनी लाइफ में ना बहुत कुछ देखना है, बहुत कुछ फील करना है, बहुत सारी कुछ चीज़ें जो है ना यहाँ पे देखनी है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से ऐसा दिख रहा है टेन ऑफ व्हील के कार्ड से कि यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं, ठीक है। और यहाँ पे टेन ऑफ व्हील का कार्ड, फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस, आपके पार्टनर एक एज अ फैमिली मेम्बर आपको देखते हैं, एज अ फैमिली मेम्बर आपको डील करते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर आपके देखिए, आपके पार्टनर आपके साथ आएंगे, आप इस बात को लेकर के टेंशन में नहीं रहो, आप अपने हीलिंग पे ध्यान दो और पॉजिटिव थिंकिंग करो, मैनिफेस्टेशन करते रहो, आपके लिए ये बहुत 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 अच्छा रहेगा, ठीक है। तो पॉजिटिव थिंकिंग करो, पॉजिटिव रहो और पॉजिटिव रह करके इस रिलेशनशिप को जो भी है ना, जैसा भी है, उसको सही करने की कोशिश करते रहो, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है कार्ड्स में। सो ये है आपकी रीडिंग। चलिए अब हम ब्रेसलेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये ब्रेसलेट के बारे में मैं आपको बता रही हूँ, सिट्रिन ब्रेसलेट है इस ब्रेसलेट का नाम, सिट्रिन, ठीक है। ये ब्रेसलेट का नाम है सिट्रिन, ठीक है। और ये जो ब्रेसलेट है आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स देता है। किन के लिए है ये ब्रेसलेट? तो ये ब्रेसलेट उन लोगों के लिए है जिनका, जिनकी बर्थ चार्ट में या तो गुरु काफ़ी लो में है या फिर उनका गुरु अच्छा ही नहीं है। जिससे गुरु अच्छा नहीं होता है तो आपके बिजनेस में लॉस होने लगता है, आपका मन बड़ा एकदम से बेचैन होता है, आपको कहीं से भी फ़ायदा नहीं होता है, हमेशा आपको लॉस ही होता है, पैसे अटक जाते हैं, बहुत टाइम तक पैसे अटके रहते हैं, आपको लॉस जो होता है उसको रिकवर करने के लिए आप ये ब्रेसलेट ले सकते हैं। साथ ही साथ आपकी जॉब नहीं हो रही है, आप करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम से परेशान हैं, चाहे करियर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आप कितनी मेहनत कर रहे हो, आपको सक्सेस मिल ही नहीं रही है, तो आप सिट्रिन ब्रेसलेट का यूज़ कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है।
अगर आपके लव लाइफ में भी प्रॉब्लम चल रही है या आपके पारिवारिक जीवन में भी प्रॉब्लम चल रही है, जैसे कि आप हस्बैंड वाइफ हो लेकिन आप दोनों के बीच में बातें नहीं बनती है, या फिर आपके सास ससुर बहुत ज़्यादा आपके अगेंस्ट रहते हैं, तो आप उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं ये सिट्रिन ब्रेसलेट, ठीक है। क्योंकि सिट्रिन क्या होता है ना कि लाइफ को चेंज करता है, ठीक है, ये सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है और आपको एक पॉजिटिव वाइब देता है, एक पॉजिटिविटी इतनी ज़्यादा देती है आपके लाइफ में ये ब्रेसलेट की, मतलब आप समझ नहीं पाओगे, इतना ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स देता है ये सिट्रिन ब्रेसलेट, ठीक है। सिट्रिन ब्रेसलेट वो लोग यूज़ कर सकते हैं जिनका गुरु काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, ठीक है। लोग आपके तरफ अट्रैक्ट नहीं होते हैं, लोग आपकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं। देखो जब हमारा गुरु जो है वीक रहेगा ना, तो लोग ना हमारी बातें सुनना पसंद करेंगे, ना हमारी बातें सुनेंगे और ना ही लोग हमारी तरफ अट्रैक्ट होंगे, ठीक है। तो उन सारी प्रॉब्लम्स को भी जो है ये जो गुरु है ये समाधान करता है, यानी कि ये जो सिट्रिन ब्रेसलेट है ये समाधान करता है। देखो गुरु, गुरु का मतलब आप खुद समझ जाओ, गुरु का मतलब क्या, सबसे बड़ा है ना, गुरु वही होता है ना जो सबसे बड़ा होता है। तो यस, गुरु यही है। गुरु को मेंटेन करने के लिए, गुरु की अच्छी दशा अपने ऊपर लाने के लिए आपको जो है ये जो है सिट्रिन ब्रेसलेट पहनना चाहिए, ठीक है। तो आप इस ब्रेसलेट को I hope आप पहन सकते हैं। और जो लोग अपने मन चाहा प्यार पाना चाहते हैं, उनसे शादी करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये सिट्रिन ब्रेसलेट अवेलेबल है, ठीक है। तो इसको एक्टिवेट करके दिया जाता है सिट्रिन ब्रेसलेट को, और आप एक्टिवेटेड ही लीजिए, चाहे मेरे पास से लीजिए चाहे कहीं से भी लीजिए, बट मैं कहूँगी कि आप मेरे पास से लीजिए, मैं आपको अच्छे तरीके से आपके प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग जो है आपको सुन करके और तब जो है आपके लिए ये ब्रेसलेट मैं एक्टिवेट करके दूँगी, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर बाय कीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए अगर आप मुझसे पर्सनल टारो का रीडिंग, कुंडली रीडिंग या कोई रेमेडी, कोई रिचुअल लेना चाहते हैं। और मैं फ्री रीडिंग नहीं करती हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ PAID रीडिंग करती हूँ। सिर्फ PAID रीडिंग और PAID रीडिंग का मतलब यही होता है कि जो चार्जेस आपको पे करने होते हैं, जो चार्जेस की लिस्ट आपके सामने भेजी जाती है, उसमें से आप चूज़ कर लीजिए कि आपको कौन सी सर्विस लेनी है, उसके बाद से हम आपको वो सर्विस देते हैं, ठीक है। तो वैसे ही जो है ना, जिनको PAID रीडिंग लेना हो वही कांटेक्ट करें। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं टाइगर आई ब्रेसलेट के बारे में। तो टाइगर आई ये जो ब्रेसलेट है ये क्या है, देखो सबसे पहले तो ये ब्रेसलेट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। अगर आपको जस्ट अ मिनट मैं क्लियर करके दिखाती हूँ आपको। ये देखो कितना खूबसूरत है ये ब्रेसलेट, जिस तरीके से कैमरे में दिख रहा है ठीक आपको यही ब्रेसलेट मिलेगा मेरे पास, ठीक है। ये ब्रेसलेट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत। देख रहे हो आप लोग, इसकी लाइट देखो और इसको जो है मैं ऐसे करूँगी तो ये अपना कलर भी चेंज करेगा, ठीक है। तो ये जो ब्रेसलेट है इसका बेनिफिट मैं आपको बताती हूँ।
सबसे पहले बर्थ डेट वालों की बात कर लेते हैं। तो जिसका बर्थ नंबर टू और नंबर सेवन है, ठीक है, जैसे कि किसी का जो है डेट ऑफ बर्थ हो गया दो तारीख डैश डैश डैश, ठीक है, या फिर ग्यारह तारीख डैश डैश डैश, ठीक है, तो आप लोग ये पहन सकते हैं, ठीक है, ये आप लोग पहन सकते हैं तारीख वाले। ठीक इसी तरीके से सात तारीख वाले भी पहन सकते हैं, या पच्चीस तारीख वाले भी पहन सकते हैं, या सोलह तारीख वाले भी पहन सकते हैं, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है टाइगर आई, ये जो है आपको काफ़ी प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्टिव है ये। इस स्टोन को हम कह सकते हैं कि ये जो एविल आई से जो है आपको प्रोटेक्ट करता है, निगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट करता है, आपको कॉन्फिडेंस देता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस की जिसके अंदर कमी है उसको ये पूरी करता है, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप, आप अपना रूट चक्रा, ठीक है, और सोलर प्लेक्सिस चक्रा अगर बैलेंस करना चाहते हैं, जागृत करना चाहते हैं, तो यस आप इसको ज़रूर पहनिए, ठीक। और साथ ही साथ अगर आप जो है अपने लाइफ में काफ़ी निगेटिविटी से घिरे पड़े हैं तो आप इसको जो है वियर कीजिए, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स के साथ आपको जो है मिलता है और इससे जो है आपका माइंड फोकस होता है, ये आपके स्टेमिना को इम्प्रूव करता है। साथ ही साथ ये जो है आपके जो कह सकते हैं ना कि आपकी ऑरा को भी क्लीन करता है, ठीक है। आपके जो भी डाउट्स होते हैं उसको क्लीन करता है, यानी कि आपके मन में अगर कन्फ्यूज़न होती है, आपको कॉन्फिडेंस लेवल कमी आती है, यानी कि अगर आप चाहो कि मुझे ये काम करना है, करना है, करना है, लेकिन आप वो काम नहीं कर पाते हो, तो यस आप इस ब्रेसलेट का यूज़ करो, आपको काफ़ी अच्छा जो है रिज़ल्ट मिलेगा, ठीक है। इससे आपकी विशेष भी पूरी होती है, आप इससे अपनी विशेष भी पूर कर, पूरी कर सकते हो। और ये जो है आपकी बॉडी के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, आपके पेट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। और अगर मैं कहूँगी कि अगर आपको अपना कंसंट्रेशन पावर बढ़ाना है तो यस आप ये जो है ना ब्रेसलेट पहनो, टाइगर आई ब्रेसलेट, क्योंकि इससे जो है बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलता है और लोग इसको यूज़ करते हैं। और मैं तो इसको रिंग भी देती हूँ बहुत सारे लोगों को, अगर जो लोग रिंग लेना चाहते हैं उनको रिंग भी मैं प्रोवाइड करती हूँ। तो टाइगर आई ब्रेसलेट आप ज़रूर पहनिए, बहुत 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 अच्छा है ये ब्रेसलेट, ठीक है। इसे ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक। चलिए दूसरे ब्रेसलेट की बात करते हैं।
ओके, सो दूसरा ब्रेसलेट है सेलेनाइट का ब्रेसलेट। ये देखिए वाइट कलर का है ये ब्रेसलेट सेलेनाइट, ठीक है। इसको भी फोकस करके मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत ही प्यारा ब्रेसलेट है ये भी, ठीक है। ये देखिए ये है सेलेनाइट, ठीक है। ये बहुत ही प्यारा ब्रेसलेट है सेलेनाइट का ब्रेसलेट, जिसको यूज़ करने के लिए आपको किस चीज़ के लिए इसको यूज़ करोगे तो अपनी एनर्जी, जितनी भी एनर्जी है, जो ब्लॉक एनर्जी है, उसको क्लीन करने के लिए आप इस ब्रेसलेट का यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। आप इस ब्रेसलेट को यूज़ करेंगे। साथ ही साथ आपकी जो एनर्जी है जो काफ़ी पॉजिटिव हो, ठीक है, हीलिंग करना चाहते हो आप अपनी, ठीक है, अपने आ, कह सकते हैं ना कि आ, अपने आप को एक हाई वाइब्रेशन देना चाहते हो तो यस इसको यूज़ करो, ठीक है। ये पहनने से आपको काफ़ी अच्छा फील होगा, काफ़ी बेहतरीन सी फीलिंग्स आपको आएंगी, ठीक है। ये जो है ब्रेसलेट स्पेशली जो स्पिरिचुअल हीलर होते हैं या फिर स्पिरिचुअलिटी की तरफ जो लोग बढ़ना चाहते हैं वो लोग ये ब्रेसलेट यूज़ करते हैं, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा एक कहते हैं ना कि आ, लोग पहनते हैं, क्यों? क्योंकि इससे माइंड भी शांत होता है, ठीक है। और साथ ही साथ आपके जो बिजनेस है उसमें भी काफ़ी ग्रोथ करवाता है, आपकी बॉडीज़ में जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसको दूर करता है। और ये देखिए जो जो ब्रेसलेट है ना, स्पेशली जो आप मैसेजेस यूनिवर्स को भेजना चाहते हैं या जो मैनिफेस्टेशन करना चाहते हैं उसको कबूल करना चाहते हैं तो आप ये ब्रेसलेट को बाई कर सकते हैं, ठीक है। इस ब्रेसलेट को पहनिए, काफ़ी अच्छा जो है ये ब्रेसलेट है। जो लोग जो लोग अपनी हीलिंग कर रहे हैं या मैनिफेस्टेशन के लिए, जो मैं बताती हूँ कि आपको मैनिफेस्टेशन करनी चाहिए, तो स्पेशली मैं ये ब्रेसलेट देती हूँ, ठीक है। तो जो मैनिफेस्टेशन करते हैं जिनको रिजल्ट नहीं मिलता है, मैं उनको ये ब्रेसलेट रिकमेंड करती हूँ, ठीक है, और वो लोग लेते भी हैं। तो यस, चलिए फिर रीडिंग को रीडिंग को नहीं, इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। और अगर आपको कोई भी ब्रेसलेट लेना हो तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।